यार youtube की दो नई updates के बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो यार पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था youtube कस्टमाइजेशन ऑप्शन जो कि यहाँ आया था, नीचे देख लीजिए। लेकिन अब youtube copyright section भी आपका आ चुका है नया। यह है पहली अपडेट की youtube copyright section आपका यहाँ आ चुका है। अब इस copyright section में क्या-क्या होता है, क्या-क्या चीज़ें हैं इसके अंदर, क्या-क्या कर सकते हैं आप इससे, ये मैं आपको बता देता हूँ। तो यार copyright section के अंदर आपको उन सभी वीडियोस की लिस्ट दिख जाएगी जिन्हें आपने टेक डाउन किया है, यानी जिन पे आपने कॉपीराइट स्ट्राइक दी है। तो यार मैंने अब तक, अब तक जब से मैंने youtube चैनल स्टार्ट किया तब से सिर्फ एक ही वीडियो पे मैंने कॉपीराइट स्ट्राइक दी है। ये रही वो वीडियो, कब दी है, ये सारी डिटेल्स आपके लिखी हुई आ रही हैं। ठीक है, आपने जितनी वीडियो को कॉपीराइट दिया है ना अपने youtube करियर में, जितनी वीडियो को आपने कॉपीराइट दिया है वो सारी यहीं पे अपीयर होंगी। और यहाँ एक और ऑप्शन है, यहाँ देख लीजिए न्यू रिक्वेस्ट का एक ऑप्शन है, न्यू रिमूवल रिक्वेस्ट का एक ऑप्शन है। उस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो कॉपीराइट का पूरा एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। अगर किसी ने आपकी वीडियो को कॉपी करा है तो आप इस पर क्लिक करके उसकी वीडियो को डिलीट करवा सकते हो youtube की तरफ से। और यहाँ एक और चीज़ मैं बता देता हूँ, अगर आपने मतलब आपको लगता है यार मैंने उसकी वीडियो पे गलत कॉपीराइट स्ट्राइक दे दी, उसने अगर आपकी वीडियो का एक छोटा सा क्लिप यूज़ किया है फिर भी आपने कॉपीराइट दे दिया, वीडियो में दम था उसकी, आपको बुरा लग रहा है या फिर उसने रिक्वेस्ट की कि मैं ये कर दूंगा तो आपको हटाना है कॉपीराइट स्ट्राइक, तो सिंपली यहाँ ऊपर आपको copyright at the rate YouTube dot com का एक जीमेल अकाउंट मिल जाएगा। इस जीमेल आईडी पे जब आप पूरा पैटर्न में जब आप लिख के उन्हें भेजोगे तो वो कॉपीराइट रिमूव कर देंगे। यहाँ लर्न मोर पे जाके आप पूरा पढ़ सकते हो कि किस तरीके से आपको भेजना होता है, पहले कौन सी लिंक देनी है, पहले क्या लिखना है, उसके बाद इन्हें ये बता देंगे और उसके बाद ये हटा देंगे आपका कॉपीराइट। और यहाँ एक वीडियो लिस्ट का भी ऑप्शन होता है, वो मैं दिखाता हूँ, रुकिए आपको। यहाँ पे लिखा हुआ है आपके अगर कोई कॉपीराइट स्ट्राइक आती है तो वो आपको कैसे पता चलेगा। तो यार यहाँ वीडियो में देख लीजिए, यहाँ रेस्ट्रिक्शन का एक वो लिखा हुआ है रेस्ट्रिक्शन। तो रेस्ट्रिक्शन में अगर किसी ने आपको कॉपीराइट दिया है तो यहाँ लिखा आ जाएगा कॉपीराइट स्ट्राइक। यहाँ नॉन लिखा हुआ आ रहा है, यानी कि किसी ने भी नहीं रोका हुआ अब तक मेरी वीडियो को। और यहाँ अगर कॉपीराइट क्लेम लिखा हुआ आ गया तो कॉपीराइट क्लेम लग जाएगा आपके ऊपर, या फिर कम्युनिटी गाइडलाइंस लिखा हुआ आ गया तो वहाँ पे कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक आपके पीसी में मतलब आपके चैनल पे आ जाएगी। तो ये मैंने आपको कॉपीराइट के ऑप्शन के बारे में बता दिया, आप इसे आराम से यूज़ कर सकते हैं बड़े ही आराम से। अब नई चीज़ मैं बता देता हूँ, दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ आई है यार blur tool में एक अपडेट आई है। तो वो क्या है, मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने youtube एडिटर के बारे में बताया था, जहाँ पे आप youtube वीडियो को अपलोड करने के बाद थोड़ा मो, मोटा एडिट कर सकते हो, मतलब ऊपर से एडिटिंग कर सकते हो, कट ट्रिम ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। तो यहाँ मैं एडिटर के ऑप्शन पे चला जाता हूँ। एडिटर के ऑप्शन पे जाने के बाद आपका पूरा youtube एडिटर खुल जाता है। यहाँ आपको blur parts of your video का एक ऑप्शन दिख जाता है ब्लू ब्लू रंग में। तो यार इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हो तो यहाँ लिखा हुआ आता है फेस ब्लर और कस्टम ब्लर। तो फेस ब्लर में तो कोई उतना अपडेट नहीं है, बट इसे अच्छा कर दिया गया है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे सिंपल ये प्रोसेसिंग होगी और जितने भी ह्यूमन फेसेस आपकी वीडियो में होंगे उन सभी के ऊपर ब्लर लगा हुआ आ जाएगा। तो वैसे आप कर सकते हो अगर आपको ब्लर करनी है फेसेस अपनी वीडियो में। लेकिन जो अपडेट आई है नई, जिसे मैं ज़्यादा बड़ी अपडेट कहूँगा, वो आई है कस्टम ब्लर के ऑप्शन में। तो कस्टम ब्लर के ऑप्शन में क्या अपडेट आई है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ सिंपली मैं कस्टम ब्लर पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ आपको साइड में चार ऑप्शंस दिख जाएंगे। देख लीजिए यहाँ साइड में आपको ऊपर चार ऑप्शन दिख जाते हैं। रुकिए मैं इसे थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ। तो यहाँ पहले रेक्टेंगल ब्लर होता था, सिर्फ एक ही रेक्टेंगल ब्लर होता था, लेकिन यहाँ अब ओवल शेप भी आ चुकी है, मतलब एक सर्कल शेप। इसे भी आप यूज़ कर सकते हैं कस्टम ब्लर के अंदर। तो रेक्टेंगल ब्लर आया था पहले, लेकिन अब ये है कि ओवल शेप भी आ चुकी है, आप दोनों को आराम से यूज़ कर सकते हो। ठीक है, अगर आपको ओवल यूज़ करना है तो आप ओवल यूज़ करिए, आपको रेक्टेंगल यूज़ करना है तो रेक्टेंगल यूज़ करिए, और बहुत ही ज़्यादा आराम से आपका लग जाएगा। ऊपर आपको टाइमर भी दिखा रहा है। मैं इसे अभी डिलीट कर देता हूँ बिकॉज मेरे को नहीं करना है अपनी वीडियो में कोई भी ब्लर, लेकिन आपको blur tool का यूज़ पता होगा, आप कर सकते हैं बड़े ही आराम से इसमें ब्लर ऐड। तो यार उम्मीद है आपको youtube studio की ये दो updates बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होंगी। एक copyright section की अपडेट है और दूसरा ये blur tool में नई अपडेट है, उसे बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर दिया गया है blur tool को। तो यार अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, दूसरों के साथ शेयर कर देना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करे बिना मत जाना अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो। और मेरी फेसबुक, इंस्टा और ट्विटर की आईडी है, इनमें से एक चीज़ को ज़रूर फॉलो कर लेना। अगर वीडियो सच में अच्छी लगी है तो यार एक चीज़ को ज़रूर फॉलो कर लेना। तो मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।